Always welcome Sathiyo, Digital Class हमेशा आपके साथ। विद्वानों, अपनी Production Engineering की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की अन्य सीरीज कंप्लीट अवेलेबल हैं। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप S S C, R R B, state J E, A E, GATE, B Tech, A M I के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। चलिए साथियों, शुरुआत करते हैं। रोलिंग फोर्स या रोल सेपरेटिंग फोर्स किस प्रकार से होता है, जो हमने पहले भी स्टडी कर लिया था। F is equal to flow stress into projected area के बराबर होता है। तो यहाँ पर F is equal to sigma naught multiply है ए पी से, प्रोजेक्टेड एरिया से। तो प्रोजेक्टेड एरिया कितना होता है? प्रोजेक्टेड एरिया होता है, रोलिंग में हमने देखा था एल पी, जो कि प्रोजेक्टेड लेंथ मल्टीप्लाई होती है विड्थ से बी। तो अब एल पी किसके बराबर होती है? एल पी का फार्मूला स्पेशल हमने ड्राइव किया था, निकाल लिया था, पिछली सीरीज़ की वीडियो में आपने ज़रूर देखा होगा। Under root R del T के बराबर होता है या फिर are sine alpha के बराबर होता है। तो अब इस प्रकार इस सारे फॉर्मूले को एक साथ हम लिख सकते हैं। F is equal to sigma naught या सिग्मा जीरो इसे आप बोल सकते हैं, सिग्मा ओ बोल सकते हैं। Sigma O multiply under root R del T multiply है बी से। अब इसमें से विड्थ बढ़ेगी तो फोर्स भी बढ़ेगा, यदि फ्लो स्ट्रेस बढ़ेगा तो भी फोर्स बढ़ेगा। ये एक दूसरे से प्रोपोर्शनलिटी में है, तो ये चेंज होंगे, कम होंगे तो फोर्स की वैल्यू भी कम होगी। ये आसानी से आप आंसर कर सकते हैं यदि ये टर्म्स, ये इक्वेशन आपको पता है। यदि बात की जाए साथियों, माइल्ड स्टील वायर ड्राइंग कर रहे हैं आप, तो कौन सा लुब्रिकेंट इस्तेमाल करेंगे? तो suitable lubricant for mild steel wire drawing, तो लाइम ट्वाइस हाइड्रोक्साइड या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, लाइम वाटर या स्लैक्ड लाइम के नाम से इसे जानते हैं, तो जिसका केमिकल फार्मूला होता है calcium twice hydroxide C A O H two. One liner question आपसे पूछे जाएं तो आप आसानी से आंसर कर पाएँ। Steps in forging, जब आप फोर्जिंग करते हैं तो कौन कौन से स्टेप होते हैं जो काम में लिए जाते हैं, जैसा कि फुलरिंग हो गया, स्वेजिंग हो गया, आपने स्टार्टिंग में देखा था। जब आपको वर्क पीस देना हो प्रोसेस के लिए, डाइयों में एंटर कराने के लिए, वायर ड्राइंग के लिए, तो किस प्रकार से फुलरिंग की जाती है। तो अलग अलग प्रकार से कोई भी प्रोसेस किया जा रहा है, किसी रॉ मटेरियल को या प्रोडक्ट को फाइनल प्रोडक्ट में चेंज किया जा रहा है, तो कौन कौन से स्टेप काम में लिए जाते हैं। तो इसी प्रकार स्टेप फोर्जिंग में हम जो काम में लेते हैं, नंबर वन होता है फुलरिंग या स्वेजिंग होता है, second edging, third bending, fourth drawing और कोगिंग। कोगिंग एक चिमटे की तरह है जो खींचने के लिए वायर ड्राइंग करते हैं, इस प्रकार से मटेरियल को खींचने के लिए काम में लिया जाता है। फ्लैटनिंग और सिक्स है अपना ब्लॉकिंग। ब्लॉकिंग क्या है? ये एक सेमी फिनिशिंग ऑपरेशन है, जो समझ लीजिए फिनिशिंग से पहले किया जा रहा है, उसके बाद फिनिशिंग आपको फाइनल प्रोडक्ट मिल रहा है, सरफेस को आप ठीक करना चाहते हैं, और यदि सरफेस में फिर भी कुछ उबड़ खाबड़ जगह आ गई है, उसे साफ़ करना चाहते हैं, आप ट्रिम करना चाहते हैं, तो लास्ट अपना प्रोसेस आता है ट्रिमिंग। ट्रिमिंग कर ली जाती है। आपने वायर को ड्रॉ कर लिया, खींच लिया तो कट कर लिया, या इसके सतह पर कुछ है तो उसको ट्रिम कर दिया। जिस प्रकार जिस प्रकार से हेयर ट्रिम ट्रिमर इस्तेमाल करते हैं आप, कटाई छटाई कर कर आप फाइनल प्रोडक्ट को साफ़ सुथरा बना लेते हैं। तो ये स्टेप फोर्जिंग में काम में लिए जाते हैं। आपको इनके साथ साथ इनकी वर्किंग वन वन लाइन आप एक्स्ट्रा ऐड करना चाहें लिख सकते हैं, डिटेल में जानना चाहें तो और भी जान सकते हैं। बाकी आपको इनका सीरीज़ पता होना चाहिए, कौन सा प्रोसेस कब इस्तेमाल किया जाता है, फ्लेयरिंग कब इस्तेमाल की जाती है, स्वेजिंग, एजिंग, बेंडिंग, एज को आप ठीक कर लेते हैं, जैसा कि एज एंगल अपन पढ़े थे तो एज को आप ठीक कर लेते हैं, बेंड कर लेते हैं किसी सीट मेटल को, ड्रॉ करते हैं, फ्लैटनिंग करते हैं, ब्लॉकिंग करते हैं, फिनिशिंग करते हैं। इस प्रकार से सीरीज़ भी आपसे पूछी जाए कौन सा प्रोसेस किससे पहले किया जाता है, तो ये वन लाइनर क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। तो ये आप सीरीज़ याद रख लें और डिटेल में जानना चाहें तो इनके बारे में और भी जानकारी ले लें। बाकी इतना काफ़ी होता है, सिंपल स्टेप है। इनमें से ज़रूर नहीं है कि सारे किसी ड्राइंग प्रोसेस में या किसी ऑपरेशन में सारे इस्तेमाल किए जाएँ, ये सारे इस्तेमाल ना हो, एक दो से काम चल जाए, लेकिन आपको इनकी सीरीज़ पता होना चाहिए कौन सा प्रोसेस कब इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट आता है साथियों methods of high energy rate forming. अब तक आप सिंपल फॉर्मिंग देखते आ रहे थे, अब एनर्जी की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो, हाई रेट एनर्जी इस्तेमाल आप कर रहे हैं तो भी आप फॉर्मिंग करते हैं। तो ये किस प्रकार से किया जाता है, कितने टाइप होते हैं, कितने प्रकार से किया जाता है और कौन कौन से प्रोसेस को किस नाम से जाना जाता है, उन्हीं में से आता है एक्सप्लोसिव फॉर्मिंग आता है। नेक्स्ट आता है अंडर वाटर एक्सप्लोसिव, और इसी क्रम में electromagnetic high energy rate forming process है मैग्नेटिक फॉर्मिंग, इन्हीं में से एक है मैग्नेटिक फॉर्मिंग। ये मेथड है जो आप बहुत ज़्यादा एनर्जी इस्तेमाल करते हुए फॉर्म फोर्जिंग करना चाहते हैं, फॉर्मिंग मैटर फॉर्मिंग कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी की, या बहुत ज़्यादा एनर्जी का आप इस्तेमाल करते हुए फॉर्मिंग कर रहे हैं या फोर्जिंग कर रहे हैं, तो इस प्रकार के मेथड इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ पर सिर्फ आप सिलेबस के अकॉर्डिंग इनका नाम समझ लें और कार्य समझ लें किस प्रकार से इनका काम किया जा रहा है, तो यही आपके लिए इनफ होगा। बाकी आप और डिटेल में जानना चाहें तो आपकी क्यूरियोसिटी आप शांत कर सकते हैं और डिटेल वीडियोज़ के लिए यहाँ पर इतना ही से कवर किया गया है। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। साथियों आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।